Hi guys, welcome back to today's video, मैं हूँ Sonia और आप देख रहे हैं Sovix Vlog तो आज आपको मैं कहां लेकर जाने वाली हूँ, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ यहां का medical store तो देखेगा कि जो यहां की medical store होता है, जो यहां की medical की shop होती है, chemist की दुकान होती है, वो कैसी होती है तो इंडिया की और यहां की shop में थोड़ा सा difference है, तो वो आप देखेंगे जब आप मेरे साथ चलेंगे उस shop में और मैं आपको दिखाऊंगी कि उस shop में कैसी कैसी दवायां मिलती हैं और क्या क्या चीज़े और extra हैं जो यहां की medical shop में आपको मिलेंगी वैसे मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ देखें यहां पर जो है न दवायां बहुत मेहंगी मिलती हैं तो अगर आप लोग इंडिया से आ रहे हैं या आपका कोई relative इंडिया से आ रहा है या आपको कोई visit करने आ रहा है तो मैं यह suggest करूंगी कि please आप लोग जो है लेकिन with prescription बिल्कुल आप बिना prescription के कोई दवाई नहीं लेकर आ सकते हैं कोई से भी शायब दवाई ला रहा है आँखों में डालने की drop ला रहा है या कुछ भी आप लेकर आ रहा है न तो आप लेकर आ सकते हैं लेकिन आपको हर दवाई का जो है न वह proper prescription ज़रूर ला रहा ह prescription के बिना आप कोई भी medicine यहाँ पर नहीं ला सकते हैं तो जो basic medicine है वो मैं suggest करूंगे कि आप लोग अपने साथ जरूर क्यारी करें और बाकी तो देखिए फिर जब आप लोग रहते हैं तो भगवान ना करें कोई बीमार हो लेकिन हाँ अगर बीमार होता है तो फिर दवाईया में लेनी ही पड़ती है और यहां के according ही लेनी पड़ती है और देखिए यहां पर ना एक चीज और डिफरेंट है कि यहां पर आप लोग जो दवाई है वो बिना डॉक्टर के prescription के नहीं ले सकते हैं जिसे इंडिया में तो हम लोग काफी medicine जो है वो बिना डॉक्टर से आते हैं हम लोग बताते हैं हम लोग ले लेते हैं लेकिन यहां पर जो है कुछ ही दवाईयां ऐसी है जो general दवाईयां होती है वही counter पर आपको मिलती है on the counter आपको मिलती है otherwise अगर आपको कोई भी specific दवाई लेनी है तो उस दवाई के लिए आपको doctor का prescription चाहिए उसके बिना वो लोग कोई आपको medicine नहीं देते हैं तो आएए मेरे साथ और दिखाती हूँ मैं आपको कि इस medical store में यहां के medical store में आपको दवाईयां मिलती है और क्या-क्या खामान मिलता है और कैसे मिलता है तो चलिए मेरे साथ कर दो कि पहुंच गये हैं हम यहां के medical store में तो यह जो सामने आप देख रहे हैं न और यहां का जो स्टोर है वो बिल्कुल जैसे एक सूपर मार्केट टाइप होता है ना कि आप अंदर जाएए विजिट कीजिए सारा पूरा स्टोर बिल्कुल उसी ही तरह से होता है इंडिया की तरह नहीं होता है कि जैसे इंडिया में होता है ना कि काउंटर पे खड़े होत देखिए यहांपर, देखिए बहुत सारी चीज़े मिलतीहे हैं।सिए पूरा वाला सारा सामान तो जो scrubber वगर होता है या जो wax की machine होती है वो सब यहां पर लगा हुआ है आगे आप देखेंगे baby के nappies का section है तो सारी nappies यहां पर हैं अलग-अलग तरह की और सामने आप देख रहे हैं na cotton तो था ना face clean करने के लिए cotton cotton balls तो different different type के cottons वगर होती हैं यहां पर और यह वाला है beauty section यहां पर आपको मिलेगा आपका सारा make-up का सामान, eyeliner, काजल, lipstick, nail paint, foundation, जो भी make-up का सामान आप लोग यूज करते हैं, वो सारा सामान भी आपको chemist की shop पर मिल जाएगा, और यहां पर chemist की जो यह shop है, उस पर कई बार ना काफी अच्छे discount prices भी लगे होते हैं, तो काफी सही सामान हमें इस chemist की shop पर मिल जाता है मेडिकल स्टोर पर सारा ही जनरल सामान हमें मिल जाता है, और यहां पर देखे, सारे संग्लासेज भी हैं, संग्लासेज भी हैं और जो नॉर्मल रडिंग लासेज होते हैं, वो भी हां पर जो लोग भी एक्सराइज बगरा करते हैं, जिम बगरा करते हैं, सारे प्रोटीन पाउडर सब यहां मिलते हैं बॉडी केर के लिए सारी चीज़े मिल जाती हैं, लोशन बगरा इस सेक्शन में आप देखे हैं, सारे वाइटमिन्स वगरा रखे हुए हैं, केल्शियम, आयरन, और यहां देखे हैं, हर रेक का नंबर लगा हुआ है, वान टू, त्री, फॉर, फाइफ आपने अगर इस वीडियो में देखा है, तो हर रेक पे एक नंबर है, हर डिरेक्श इस टाइफ की दवाइयां मिलेंगे आपको, और जसा मैने आपको बताया कि यहाँ पर यह जुतना भी दवायों से डेलेटर है, वो सब जो हैं, जनरल है, वही आपको यहाँपर मिलेगी, कोई भी specific दवाई, अगर आपको लेनी है, तो वो आपको यहाँपर नहीं मिलेगी और वो जो सामने आप देख रहे हैं वो है paying का counter medical store के पीछे की तरफ हमेशा यह आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है leave prescription तो इस तरह का एक अलग counter बना होता है तो इसी counter पर आपको अगर आपके पास आपका prescription है दॉक्टर ने आपको दिया है तो आप यहाँ पर prescription दीजिए और फिर वो जो पीछे से दवाईया है ना वो सारी दवाईया प्रिस्क्राइब दवाईया है तो फिर वो लोग आपको यहाँ से दवाई निकाल करके देंगे कई बार क्या होता है कि जो आपका doctor है जो आपका GP है वो इस store पर जो भी आप अपना store बताते हैं आपका nearby वहाँ पर email भी कर देता है अपना prescription और कभी-कभी वो आपको handover करता है तो आप जाकर ले सकते हैं मेरी skin पर actually थोड़ी सी allergy सी हो गई है कुछ dryness है तो मैं chemist shop पर आई हूँ तो इनी से पूछ लोंगी actually यह जो chemist shop होती है ना तो यहाँ पर जो prescription की दरफ counter पर जो लोग होते हैं वो qualified certified होते हैं तो basic दवायां वो भी आपको suggest कर देते हैं तो एक skin cream मुझे chemist ने suggest की है और कहा है कि मैं at least 7 days तक 3-4 times अपने हाथ पे लगाऊं और उससे ठीक हो जाना चाहिए और अगर ठीक नहीं होता है तो फिर मुझे doctor के पास जाना पड़ेगा तो friends यह था यहां का medical store जो बिलकुल एक general store की तरह ही है जहां पर आपको जो है ना basic सामान मिल जाएगा आपके जो भी आपका personal care का सामान होता है वो आपको यहां मिल जाता है तो इस store पर आपको जो general चीज है वो आप अपने आप ले सकते हैं जैसा मैंने पहले बताया लेकिन कोई specific अगर medicine लेनी है तो वो आपको ऐसे नहीं मिलेगी उसके लिए आपको prescription की ज़रुत पड़ेगी और prescription के लिए separate counter होता है वहां पर आपको prescription देना होता है और फिर वो आ लेकर आ सकते हैं तो खुद लेकर आईए लेकिन with prescription बिना prescription के आपको कस्टम में problem हो सकती है तो सारी चीज़े आप लाईए लेकिन सिर्फ proper prescription के साथ लेकर आईए बाई बाई टेक केर एंड डोंट फोकिट टू सब्सक्राइब है चैनल जल्दी ही विलेंगे आपसे फिर से एक नहीं वीडियो के साथ बाई बाई प्लाइं किसी कर दो